नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हेमराज और आप देख रहे हैं talk with Hemraj YouTube channel. तो दोस्तों, मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में ड्राइवर, चपरासी, चौकीदार, माली और सफाई कर्मचारी के पोस्ट की भर्ती के लिए जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, जिसमें केवल और केवल सात सौ आठ पद थे, अब इसे बढ़ाकर सात सौ छियासी पद कर दिया गया है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि किस जिला न्यायालय में कितनी पोस्ट बढ़ी हुई है, इसकी इंपॉर्टेंट डेट कितनी है, एज लिमिट कितनी रखी गई है, एप्लीकेशन फीस के बारे में और सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में, एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में और सैलरी के बारे में, ऐसी बहुत सारी बातें हैं जो हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। तो, तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक जरूरी बात बता दूं कि ये ऑल इंडिया जॉब है, इसमें सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि एमपी में निकाली गई है तो सिर्फ एमपी के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, ऐसा नहीं है, सभी स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहाँ एक शर्त रखी गई है, यदि आप एससी, एसटी, ओबीसी किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपको इस स्टेट में जनरल कैटेगरी में ही रखा जाएगा, सॉरी इस भर्ती में आपको जनरल कैटेगरी में ही रखा जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम इंपॉर्टेंट डेट देख लेते हैं। तो इसके जो फॉर्म है दोस्तों, तो 9 नवंबर 2021 से भरना स्टार्ट हो जाएंगे और इसके फॉर्म भरने की लास्ट डेट है 24 नवंबर 2021। एज क्राइटेरिया की बात करें तो मिनिमम 18 साल रखी गई है और मैक्सिमम 40 साल, लेकिन यहाँ महिलाओं के लिए 5 साल और एक्स्ट्रा छूट दी गई है, 18 साल मिनिमम और मैक्सिमम 45 साल एज रखी गई है। एप्लीकेशन फीस की बात करें तो जनरल कैटेगरी की दो सौ सोलह रुपये लग रही है और S C S T O B C category की यहाँ एक सौ सोलह रुपये लग रही है। यदि आप अदर स्टेट से फॉर्म भर रहे हैं तो आपको यहाँ पर दो सौ सोलह रुपये फीस देना पड़ेगा। फिर इसके बाद हम पोस्ट के बारे में बात कर लेते हैं। तो ड्राइवर की 69 पोस्ट निकाली गई हैं, चपरासी चौकीदार की 475, माली की इक्यावन और सफाई कर्मचारी की 113 पोस्ट हैं। टोटल मिलाकर 708 पोस्ट हैं। लेकिन अभी 8 तारीख को इसकी नोटिफिकेशन फिर से रिलीज कर दी गई है, जिसमें 78 पोस्ट और बढ़ा दी गई हैं, तो कुल मिलाकर सात सौ छियासी पोस्ट हो गई हैं। तो दोस्तों आपके लिए एक बड़ा मौका है। तो चलिए अब हम एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। तो यदि आप ड्राइवर की पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको 10वीं पास होना चाहिए और साथ में ड्राइविंग लाइसेंस आपके पास होना बहुत जरूरी है।
हैवी और लाइट दोनों लाइसेंस चल जाएंगे, आपके पास जो भी हो आप अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पास एक साल पुराना लाइसेंस होना बहुत जरूरी है। ओके, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। और अदर पोस्ट जितनी भी बचती हैं, जैसे चपरासी, चौकीदार, माली और सफाई कर्मचारी के लिए, इनके लिए आठवीं पास मांगा गया है। तो यदि आप आठवीं पास हैं तो माली, चपरासी, चौकीदार और सफाई कर्मचारी की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब हम यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ कोई भी एग्जाम नहीं होगा, आपका सिलेक्शन इंटरव्यू के आधार पर किया जाएगा। ओके, यहाँ तीस नंबर का इंटरव्यू होता है और फिर मेरिट लिस्ट बनती है और जिसका मेरिट लिस्ट में नाम आ जाएगा उसका सिलेक्शन हो जाता है। बिल्कुल इजी है। फिर इसके बाद अब हम देख लेते हैं कि किस ए, किस डिस्ट्रिक्ट में, किस जिला न्यायालय में कितनी पोस्ट बढ़ाई गई हैं। तो सीधी जिला न्यायालय में सोलह पोस्ट बढ़ाई गई हैं। हरदा में, हरदा जिला न्यायालय हरदा में आठ पोस्ट बढ़ाई गई हैं। जिला न्यायालय शहडोल में नौ पोस्ट बढ़ाई गई हैं। जिला न्यायालय रतलाम में 21 पोस्ट बढ़ाई गई हैं, 21 21, और जिला न्यायालय नीमच में 24 पोस्ट बढ़ाई गई हैं। तो कुल मिलाकर 78 पोस्ट बढ़ाई गई हैं। तो अब टोटल सात सौ छियासी पोस्ट हो गई हैं। अब हम बात कर लेते हैं सैलरी के बारे में। तो आपको यहाँ पर सैलरी कलेक्टर रेट के हिसाब से दी जाती है। ड्राइवर की सैलरी यहाँ पर नौ हजार रुपये से लेकर ग्यारह हजार रुपये पर मंथ होगी। बाद में बढ़ भी सकती है, मैं ये नहीं कहूँगा कि यही रही आएगी, बाद में बढ़ भी सकती है। चपरासी और चौकीदार की आठ हजार आठ सौ रुपये, माली की आठ हजार आठ सौ रुपये, सफाई कर्मचारी की आठ हजार आठ सौ रुपये। ओके, तो दोस्तों ये रही थोड़ी सी जानकारी। मेन मकसद वीडियो बनाने का ये था कि ये जो पोस्ट बढ़ाई गई हैं ये था, और इसके बारे में मैं पहले से एक वीडियो बना चुका था। तो यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।